सैमसंग गेलेक्सी ओन फाइफ प्रो आटो कॉल रेकॉर्डिंग नोट वर्किंग प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तो स्वागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा दोस्तो केसे आप जो है अपने डिवाइस उसकी स्वाइसमें आटो कॉल रेकॉर्डिंग नोट वॉर्किंग प्रॉब्लेम सॉल्फ के सी कर सकती है अगर दोस्तो आटो काॉल रेकॉर्डिंग काम नहीं अगर है न आप यहा पे दोस्तो oldлем रेकॉर्ड सेटिनग क्या हुआ है धिर भी काम नहीं आज के इस वीडियो के साथ ही आपका जो प्रॉब्लम है वह भी सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो उसके लिए दोस्तों आपको वीडियो जो है अन तक देखना होगा जो भी मैं आपको सॉलीशन बताने वालो इसको फॉलो कीजिए सेटिंग और सॉलीशन दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दोने वताने वालो सही तरह किसे सेटिंग करना है किसे सॉलीशन करना हो उसके बाद जाके सॉल्फ हो जाएगा आपका प्रॉब्लम वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पेसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो दोस्तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो करना क्या है अगर आप को प्रॉब्लेम आ रहा है तो आप एक बार दोस्तो आपने डिवाइस को रिश्टार्ट करके देखें डिवाइस रिश्टार्ट करने के बार अगर प्रॉब्लेम सॉल्फ होते है तो ठीक है अगर प्र phone service धुनने की कोशिच कीजिए ठीक है phone service कि तो यहाँ पर phone option है तो इसमें आपको click करके जाना है and then आप जो है दोस्तों यहाँ पर जाए storage में clear data पर click करके okay कर देना और इसका data को clear कर दीजिए जैसे data clear होगा आप बेख करें बेख करने के बाद दोस्तों आप अपने call setting को open कीजिए three dots में क्लिक करके आप call setting पर जा सकते हैं and then दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा कुछ इस प्रकर का interface ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना होगा आप record call के अंदर पर जाए यहाँ पर रेकॉर्ट calls ठीक है auto record calls तो यह option आप इनेबल कर दीजिए तो यह option को इनेबल जिससे आप करोगे तो आपका auto call recording on हो जाएगा तो एक बार आप दोस्तों try करके देखिए ठीक है record करने के कोशिश करें तो इतने में दोस्तों आपका problem जो है solve हो जाएगा definitely क्योंकि दोस्तों हमने solution के साथ setting कर दिया है तो चेक करके देखें अगर problem solve हो जाता है ठीक है अगर अभी भी दोस्तों आपको problem आ रहा है तो जाएए अपने सेटिंग पर और यहाँ पर आपको ऑन करना है जेनरल मेनेच्मेंट स्ट्रॉल डाउन करें रिसेट के option पे जाए रिसेट और सेटिंग पर क्लिक करके सारे सेटिंग को यहाँ पर रिसेट कर डीजे मोबाइल पेटरन पास्वोर्ड जो भी है उसको भर दीजे और सारे सेटिंग को एक बडर सब्सक्राइम पर डीजेट करके दुवारा से ट्राइब करके दीखी अगर इससे काम बन जाते हैं प्रोब्लेम सॉफ़ हो जाते है तो अच्छी वादे फिर भी दोस्तों मान लिजिए प्रोब्लेम आपको आ रहा हैं ठीक है इतना सॉलूशन किया फिर भी आपको प्रोब इतली फिक्स हो जाते हैं ठीक है तो आपको मोबाइल सोफ़र भी अपडेट करना होगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप क्या कर सकते आप ठट पाटी आप्लिकेशन भी डाउनलोड कर सकते जैसे कि कॉल रेकोर्डिंग का यहाँ पे अप्लिकेशन नहीं होते ऐसा ठ पताने दोस्तों अच toen आप इसको भी जो है यूज कर सकते हैं ठीक है तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लिम को फिक्स कर सकते हैं उम्मीद करतें सो वीडियो आपको जो है पसने होगा टैउंकर राच्छिंग